आज बनाते हैं आलू के पापड़, वो भी बिना धूप में सुखाए। जी हाँ, आजकल सभी को ये प्रॉब्लम रहती है, फ्लैट्स वगैरह में रहते हैं तो धूप नहीं आती है। तो आज हम बनाएंगे आलू के पापड़, वो भी बिना धूप की ज़रूरत नहीं है और बनकर तैयार होंगे बहुत बढ़िया, खस्ता एकदम बहुत टेस्टी लगेंगे, चाहे टी टाइम हो या खाने के साथ हो या वैसे ही मज़े आ जाएंगे खाकर, बहुत टेस्टी क्रिस्पी बनेंगे आपके आलू के पापड़। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आलूओं को सबसे पहले बॉईल कर लेंगे और इन्हें ठंडा होने पर इन्हें छील लेंगे और छीलने के बाद इनको कर लेते हैं कद्दूकस। या तो आप हाथों से अच्छी तरह से मैश कर लीजिए इनको और या फिर ऐसे आप कद्दूकस कर सकते हैं। इसमें ना बिल्कुल भी कोई टुकड़ा नहीं रहना चाहिए किसी भी तरह का, अच्छे से इनको ग्रेट कर लेंगे। और इन सबको ग्रेट करने के बाद ये देखिए चम्मच से इस तरीके से मैश कर लेंगे। और आज बनाएंगे पुदीने वाले, जीरे वाले और कलौंजी और अजवाइन वाले भी बनाएंगे, दोनों ही तरह के बनाऊंगी मैं आज। इसमें डाल देते हैं हम जीरा, साबुत जीरा ले लेंगे एक चम्मच। और इसके बाद हम डाल देते हैं इसमें नमक, आधा चम्मच के करीब इसमें हमने नमक डाल दिया है। और इसमें फिर डाल देते हैं हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। पाउडर मत डालिएगा, पाउडर अच्छा नहीं लगता है। चिली फ्लेक्स डालें या फिर मिर्च को थोड़ा कूट कर डाल लें तो अच्छा लगेगा। और अब मैं डाल देती हूँ इसमें पुदीने का पाउडर। ये मैं पुदीने का पाउडर तैयार करके रखती हूँ। सिंपल है बनाने का तरीका। पुदीना लाइए घर पे, उसको धूप में सुखा दीजिए और वो सूखने के बाद इस तरीके से पाउडर बनाकर उसका छान कर आप रख सकते हैं। तो ये लीजिए पुदीने का पाउडर हमने डाल दिया, बड़ी ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत टेस्टी बनेंगे ये। और अगर आप बना रहे हैं व्रत के लिए तो इसमें कुछ मत डालिए, इसमें डालिए आप सेंधा नमक और काली मिर्ची को कूट कर डाल लीजिए बस, उसके अलावा आपने और कुछ नहीं डालना है। तो इसको मिक्स करने के लिए इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि ये हाथों पर चिपके नहीं। आलू हाथों में बहुत ज़्यादा चिपकता है और इसको बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। यकीन मानिए इसी टाइम इसको मिलाते हुए ही इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, तो पापड़ तो कितने बढ़िया बनकर तैयार होंगे। तो इसको हमने कर लिया है मिक्स बढ़िया तरीके से और उसके बाद ना हम इसकी छोटी-छोटी सी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। चलिए अब बनाते हैं लोई। एक नींबू के साइज़ की लोई ले लेंगे, जैसे नींबू का साइज़ होता है ना, उस साइज़ की हम लोइयाँ बना लेंगे इसकी सारी। और दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैंने तो आपको कई बार कह लिया, आप तो सुनते ही नहीं। क्या आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आती क्या? हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपके नहीं और ऑयल लगा लगा कर हम अपनी छोटी-छोटी बॉल्स को तैयार कर लेंगे। सारी जितनी भी आप बॉल बनाएंगे वो सब ना स-, अ, कोशिश कीजिएगा सेम साइज़ की ही बने। तो ये देखिए हमने बना ली है।
और इतनी इजीली तैयार हो जाते हैं ना ये पापड़, ना तो इसमें आपको बेलन की ज़रूरत पड़ेगी, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना मशीन चाहिए आपको, हाथों से ही आराम से पॉलीथीन का यूज़ करके हम इसको फैला देंगे और बढ़िया हमारे पापड़ बनकर तैयार हो जाएंगे। सिंपल ये सब्जी वाली पॉलीथीन जो होती है उसका यूज़ भी कर सकते हैं। पॉलीथीन पॉलीथीन को दो ली है मैंने, ऊपर और नीचे। तो इसमें एक में नीचे वाली पॉलीथीन में हल्का सा ऑयल लगाएंगे, एक दो ड्रॉप, और इसको फैला लेंगे ताकि चिपके नहीं हमारा जो आलू की लोई है वो चिपकेगी नहीं। और इसके ऊपर दूसरी पॉलीथीन रखेंगे और इसको हाथों से ऐसे फैला लेंगे। आप चाहें तो बेलन की सहायता से भी इसको फैला सकते हैं, लेकिन हाथों से ना बड़ी अच्छी सी इसकी शेप आ जाएगी, गोल शेप बना सकते हैं आप, अच्छी सी पतली पतली सी फैल जाएंगे ये आलू। तो इस तो हाथों से ही फैलाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और अब अपनी शीट को तैयार कर लेते हैं। जिस शीट पर हमने अपने पापड़ों को फैलाना है ना, जहाँ पर आपने उसको रखकर सुखाना है फ़ैन के नीचे, वहीं पर अपनी शीट को आप बिछा लीजिए और डायरेक्ट उसी के ऊपर हमने अपने पापड़ रखने हैं। तो अब पापड़ को उठाएंगे, ऊपर वाली शीट को हटा देंगे हम। तो ऐसे उठाएंगे और अपनी शीट पर इसको ऐसे फैला देंगे पापड़ को, और ऊपर से ऐसे हटा लेंगे हम। जो हमारी पॉलीथीन थी उसको हम हल्के हाथों से इस तरीके से हटा लेते हैं। बस ऐसे ही अपने सारे पापड़ को हम तैयार करते जाएंगे और ऐसे फैलाते जाएंगे और पंखा चला देंगे। और आप देखेंगे कुछ ही घंटों में, पाँच छः घंटे में ही आराम से पंखे में ही हमारे सारे पापड़ सूख कर तैयार हो जाएंगे। और अगर आपके यहाँ पर धूप आती है ना, आप धूप लगाना चाहते हैं तो आप धूप लगा सकते हैं आराम से। ये मैंने देखिए कलौंजी और अजवाइन वाले भी बनाए हैं हरे धनिए के साथ। ये हमारे जीरे वाले पापड़ दोनों तरह के मैंने बनाए हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। और देखिए कितना टाइम लगा है, बिल्कुल इजीली बहुत ही जल्दी से हमारे पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। तो वो अगर रात को डालेंगे तो सुबह तक आपके पापड़ सूख जाएंगे। और ये देखिए मेरे बालकनी में थोड़ी बहुत धूप आती है तो मैंने यहाँ पर धूप में भी थोड़े से रख दिए हैं थोड़ी देर के लिए। फ्लैट्स वगैरह में बहुत प्रॉब्लम होती है, धूप नहीं आती है, जगह नहीं होती है। तो ये देखिए आप इसको जहाँ पे आपने रखा है ना इस शीट को वहीं पर रखकर सुखाइएगा, इसको हिलाइएगा नहीं। अगर आपने इसको उठाना भी है तो आप इसको खींच कर वहाँ पर ले जाइएगा, उठा कर नहीं, नहीं तो सारे पापड़ ख़राब हो जाएंगे। ठीक है, तो अब इनको सूखने देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। जब ये थोड़ा सूख जाएंगे तो हम इनको थोड़ा पलट देंगे। अगर गीले हैं उसमें यहाँ पलटेंगे तो ये टूट जाएंगे, इस चीज़ का आप ध्यान रखना।
तो ये देखिए हमारे पापड़ जो हैं वो तैयार हैं, कितने बढ़िया से बनकर तैयार हुए हैं दोनों ही। ये हरे धनिए वाले, अजवाइन और कलौंजी के, और ये हैं हमारे वही जीरे वाले। दोनों ही तरह के हमारे पापड़ तैयार हैं और बढ़िया से सूख भी गए हैं। ये पंखे में ही सुखाए हैं मैंने। ये देखिए कितने बढ़िया से बन गए हैं। तो चलिए इनको तलकर भी देख लेते हैं या फ्राई करते हैं। आप चाहें तो इनको ऐसे फ्राई कर सकते हैं या फिर आप इनको गैस पर भी बना सकते हैं बिना तेल के, जैसे आपका मन करे उस तरीके से आप बना सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, टेस्टी बनेंगे। तो ये लीजिए मैंने कर लिए हैं तैयार। तो तैयार हैं पापड़, देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं, दिखा देती हूँ आपको। आप इनको डिब्बे बंद जार में या फिर एयर टाइट कंटेनर में कहीं भी रख सकते हैं आप इनको, और साल भर तो ये कहीं नहीं जाएंगे, स्टोर करके रख सकते हैं। व्रत में खाइए या जैसे भी आपका मन करे वैसे आप इसको एंजॉय कीजिए। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे फॉलो कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।